अस्सलाम वालेकुम। एम एस windows 11 में आप किस तरह नेटवर्क आईपी की सेटिंग कर सकते हैं, तो ये नेटवर्क की ऑप्शन पर आप राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स में जाएंगे। इसके बाद आप एडवांस नेटवर्क सेटिंग्स की ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप क्या करेंगे, मोर नेटवर्क अडाप्टर ऑप्शंस यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके पास ये ईथरनेट की जो आपका अडाप्टर होगा उसकी ऑप्शन यहाँ आ जाएगी। यहाँ पर आप राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद ये प्रॉपर्टीज़ में जाएंगे। अब आपने टीसीपी जो आईपी जो आपका IP address है यहाँ पर इसकी सेटिंग करेंगे। इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये आपके पास ऑप्शंस आ जाएगी। अगर आपने डीएचसीपी सर्वर के थ्रू आईपी असाइन करना चाहते हो, सिंपली यहाँ पर क्लिक करके उसको ओके कर देंगे। और अगर आपने स्टैटिक आईपी का इस्तेमाल करना है तो सिंपली आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और जो सा आपका आईपी होगा यहाँ पर आप लिख कर उसको असाइन कर देंगे। तो इस तरह आप अपना आईपी चेंज कर सकते हैं, मैनुअल तरीके से भी और ऑटोमेटिकली तरीके से भी। अस्सलाम वालेकुम।